हेलो गाइस वेलकम बेक टू माई चेनल आज हम ब्रेक फास्ट में शेयर करने वाले है आपके साथ वेजी वेजी ओमलेट ब्रेट तो ये सेंडवीच बहुत ही जटपट और बहुत ही हेल्दी सा बनके रेडी होंगा तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ यहाँ पर हमने मिल्क ब्रेट ले लेने हैं और ब्रेट को देखिए इस तरीके से हम चोकोर आकार में कट कर लेंगे आप चाये तो ढकन के साइस के भी कट कर सकते हैं और इस तरीके से हम सारी ब्रेट को कट कर लेंगे ये सुबा सुबा के लिए जटपट बनने वाला ब्रेकफास्ट है ये बच्चों के लिए भी काफी अच्छा आप्शन है तो देखिए बन चुकी है तो दूसरी तरफ एक बॉल ले लेंगे उसमें हमने अंडे को फोड के डाल देना है अब उपर से डाल देंगे लाल मिर्च पॉडर दो से तीन पींच नमक स्वात के अनुसार और बारिक कटा हुआ हरा धनिया अब यह सब को चम्मस से अच्छे से हम फेट लेंगे और नोन श्टिक तवे को हमने गेस पे मीडियम फ्लेम पे रख दिया है और उसमें कुछ पूंते ऑईल के डाल देंगे और जो कटकी वी ब्रेड है उन्हें इस तरीके से हमें अच्छे से फैला देना है और हमने कुछ वेजीस बारिक कट कर ली थी वो इस तरीके से जो प्रेड की हॉल है उसमें डाल देंगे हम और नीचे से कुछ बूंते ऑईल के डाल देंगे ताकि यह हलके हलके से फ्राय हो जाए तो यह वेजीस में है शिमला मिर्च, गाजर, चुकंदर, प्यास और बारि हमें रखके हुलोग अ और यहास स्वील मिर्च, वेजीस में तो फ्राइज है जो सरड़की है। ऑपर से डल देगे, जो हमने फेड के अंडर रखा था, तीरे-दिरे करके this तरीक मे καना है और जो लदेख allora, जो तुपर हमने इसी तुकड करद बच häric. तो इसे दो से तीन मिनिट के लिए धक के हम पकने देंगे ताकि नीचे साइट से अच्छे से फ्राय हो जाए तो अब ढखकन हम खोल लेते हैं इस तरीके से इन्हें पलट देना है ताकि दूसरा साइट भी हल्का सा फ्राय हो जाए तो बनके रेडी है ये सेंविश तो गर्मा गरम इसे निकाल लेते हैं और ये सुबह की ब्रेकफास्ट का बहुत ही अच्छा आप्शन है तो देखिए कट करके भी हम देखते कितने अच्छे से ये कट हो रहा है और सारी वेजीज और अंडा इसमें मुझूद है ये भी पक चुका है और देख सकते हैं बिल्कुल बनके रेडी है वेजीज, ओमले, सेंडवीच तो आज की हमारी रेसेपी कैसी लगी ज़रूर बताएं साथी चेनल को लाइक कर दीजिए